Hello everyone, welcome back to the channel. तो यहाँ पे सुबह के काम मैं फटाफट से ख़त्म कर रही हूँ। तो ये व्लॉग तो आप देख ही चुके हैं और उसके बाद सेम डे हमें घर भी आना था, यानी कि कानपुर आना था। तो बहुत सारी पैकेजिंग वगैरह सब करनी थी, कपड़े वगैरह पैक करने थे। तो बहुत सारे कपड़े मैंने वॉश किए थे और यहाँ पे कपड़े मैंने रख लिए हैं, जो भी ले जाने हैं उनको मैं फ़ोल्ड करके अलग रख रही हूँ और जो भी कपड़े नहीं ले जाने हैं उनको सेपरेट करके अलमीरा में रखने हैं। तो ये काम भी बहुत होता है। तो अभी मैं नहा धोकर बैठ गई हूँ खाना वाना खा कर कि चलो अभी पैकिंग कर लेते हैं, तो कपड़े वगैरह फोल्ड लगा लेती हूँ। तो यहाँ पे कई सारे कपड़े मुझे आयरन भी करने थे, पर आज ना ऐसा हो रहा है कि यहाँ पे लाइट कट गई है, लाइट नहीं आ रही है, कुछ ख़राबी है, मतलब मेरे वाले ब्लॉक में लाइट नहीं आ रही है, बाकी सारी बिल्डिंगों में लाइट आ रही है, सामने वाले भैया के यहाँ भी आ रही है। मेरा जो ब्लॉक है, मतलब मेरे इधर के पांचों फ्लैट पे लाइट नहीं आ रही है, तो इलेक्ट्रिशियन को फ़ोन किया है, वो आके चेक करेगा तब जाके लाइट आएगी। तो आयरन कप करने वाले कपड़े मैं अलग रख दे रही हूँ और जब लाइट आएगी तो आयरन कर लूँगी, नहीं तो फिर ऐसे ही ले जाऊँगी घर। तो इस तरह से काम हो रहे हैं फटाफट से। और अभी बैग भी निकालनी है मुझे बेड से, तो उसको भी देखना है कौन सा वाला बैग ले जाएँ, क्योंकि काफ़ी सारे कपड़े हो जाते हैं और अभी अथर का ही आधा बैग तो उसके सामान से ही भर जाता है। काफ़ी सारी चीज़ें रखनी पड़ती हैं बच्चों के साथ में, और फिर हमारे भी इतने कपड़े हो जाते हैं। और हम वन वीक ले वन वीक के लिए हाँ जा रहे हैं, तो ये कुछ पंद्रह को हमारी वापसी रहेगी। तो इस तरह से अभी जाना है, कुछ फंक्शन वगैरह है तो बस इसलिए ही जा रहे हैं, नहीं तो अभी जाने का तो कोई वही नहीं था घर। तो इनके दोस्त की भी शादी है और आ, मतलब उनका फंक्शन है। फिर मेरे यहाँ पे सिस्टर की जो बेटी हुई थी उसका मुंडन समारोह है, तो उसमें जाना था मुझे। तो यही कुछ एक फंक्शन थे जिनमें हमें जाना है। तो ये निकल जाएंगे आगे अपने दोस्त की शादी में, तो ये वहाँ स्टे करने वाले हैं, तो मैं रहूँगी अपने घर में। तो बस इस तरह से कुछ प्लानिंग है। तो जो भी सूट वगैरह हैं वही सारे ले जाने हैं। तो जो भी मुझे ले जाने वाले कपड़े हैं वो मैं अलग करती जा रही हूँ, यहाँ पे फटाफट से रखती जा रही हूँ। और इन्होंने ना तो अपने कपड़े आयरन कर लिए करने के लिए अंकल जी को दे दिया, मतलब प्रेस वाले जो अंकल जी हैं उनको दे दिया, तो वो अच्छे से बिठा के प्रेस कर देंगे। घर में ना इतना अच्छा आयरन नहीं हो पाता है, तो इन लोग के कपड़े जैसे बाहर से आयरन करवा लो तो वो अच्छा खासा आयरन मतलब कर देते हैं, वो लोहे वाले से उससे करते हैं ना, तो बहुत अच्छा इस्त्री होता है उससे। तो यहाँ पे मैंने अपने कपड़े सारे फोल्ड कर लिए हैं, जो ले जाने उनको मैंने अलग रख दिए हैं। तो बस चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में। और यहाँ पे देखिए रात में हम निकल चुके हैं घर के लिए। तो चलिए अभी मिलते हैं गांव के व्लॉग में, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए। Bye bye and take care.